हेलो दोस्तों, ये है Far Cry 4 और काफ़ी आराम हो गया safe house में। अब हम चलते हैं अपने अगले मिशन की तरफ। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ खेती बाड़ियाँ हो रही है, पहाड़ काफ़ी सुंदर। और ये क्या हुआ, एक बार में सिर्फ एक ही गन रख सकते हैं अभी के लिए। तो उसने रिवॉल्वर रहने दो, मैं AK-47 ही रखूँगा अपने पास।
The Golden Path leaders. Like a two-headed elephant pulling in opposite directions and going nowhere.
और यहाँ बंदर भी काफ़ी जोश में लग रहे हैं बाबा जी के साथ। तो चलते मिशन की तरफ। सबसे पहले हम एस वाला करेंगे, सबाल का मिशन। चले बढ़े।
Fuck! Give him some morphine! And turn off that fucking radio!
What happened to him?
He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough! I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters, hijack the broadcast locally. Except...
I can do it.
Way to step up, brother. There's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall.
I promise. I won't.
Propaganda machine, ये हमारा अगला कर्तव्य है। और अब हमें दोबारा बेल टावर की तरफ बढ़ना है। और खेती काफ़ी अच्छी लग रही है, फसल काफ़ी अच्छा उगा है। ये क्या है? और ये पर्पल लीफ मिला है हमें, पता नहीं बाद में मेडिसिन बनाने के यूज़ आए क्या पता। और यहाँ कुछ आया है, एक्स दबाइए जिप लाइन करने के लिए, ओके। लेकिन उससे पहले मुझे ये ATV दिखी है, तो मैं इसको ज़रूर चला के देखूँगा कैसे है इसके कंट्रोल्स। ओके, तो लेफ़्ट स्टिक से ही हमें एक्सेलरेट करना है और स्क्वायर से एंटर और लीव। चलिए एक राउंड लेते हैं इधर का। काफ़ी टफ लग रहा है कैमरे के साथ। अरे ये कहाँ घुस गया मैं? ओ नहीं, ग्लाइडर ही नीचे गिरा दिया मैंने एक। <laughs> चले अब नीचे उतरने का प्रयास करते हैं जिप लाइन के थ्रू। और काफ़ी लंबा ड्रॉप है और ये काफ़ी तेज़ी से नीचे जाते हुए। तो पगान ने इन बेल टावरों पे अपने रेडियो ट्रांसमिशंस लगा रखे हैं और हमारा ऑब्जेक्टिव यही है कि उन्हें डीएक्टिवेट करें और उसके लिए हमें पूरा बेल टावर चलना पड़ेगा।
और हम ऑटो ड्राइव भी कर सकते हैं चाहे तो, लेकिन मैं ऑफ ही कर देता हूँ, खुद ही चलाने में ज़्यादा मज़ा है इसमें।
The following is an announcement from the Ministry of Homeland Protection. This message is for all Golden Path members.
Control बिल्कुल स्मूथ है, काफ़ी रिएक्टिव है।
Why must you continue this
और ये आया कुछ कि चेक करें एक्सीडेंट साइट को, तो येलो एरिया मैप में जो है वो एक्सीडेंट साइट है। लगता है पीछे छूट गया थोड़ा। ओके, ऊपर की तरफ है, क्या यहाँ से चढ़ सकते हैं? अरे यार, मेरे ख्याल से रास्ता पीछे छूट गया है। और ये कौन आया? कहाँ आ रहे हैं ये लोग? शायद मदद के लिए, लेकिन चलो आगे बढ़ते हैं। ये एक और लीफ है यहाँ कोई, और ग्रीन लीफ मिला हमें। तो काफ़ी कुछ है, साइड मिशन भी काफ़ी है इस गेम में। या तो हम ये सब crafting, लीफ कलेक्टिंग और काफ़ी अदर साइड क्वेस्ट। और ये हमें grapple मिल गया है, अब चढ़ने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं शायद इसे। चलो इसकी बॉडी भी सर्च कर लेते हैं, क्या है इसके पास। कैमरा लेंस मिला है हमें इसके वहाँ से। और स्क्वायर दबा के हमें grapple डालना है। और ओके, तो अपना खुद का एक रस्सी लगा लिया है। तो चढ़ते हैं अब ऊपर की तरफ। काफ़ी फ़ायदेमंद होगा ये जगह पे पहुंचने के लिए। और ये काफ़ी बड़ा गैप, चलो देखते हैं कैसे पार करें। ऊपर की तरफ है एक, चलो अब क्या करूँ मैं ऊपर, शायद अब हमें छोड़ना है इसे। तो स्विंग करते पहले थोड़ा, और जंप नहीं कर रहा, जंप नहीं, क्या हो रहा है ये? ओके डिटैच करता हूँ, डिटैच। ओके, बाल बाल बचे, मरने थे, पूरी खाई से नीचे गिरने वाले थे हम। तो अभी के लिए तो AK-47 ही रखेंगे, इसकी रिवॉल्वर नहीं चाहिए हमें। और ये एक और लंबा, ये तो डबल है, दो बार ग्रेपलिंग करनी पड़ेगी छोड़ के हमें। और ये छोड़ा और grapple, बहुत सही, उसने पकड़ लिया। चलो अब चढ़ना है सिर्फ।
और कुछ गुंडे हैं सामने। बी हाइव को मारने से वो आसपास के एनिमीज़ को मार देगा। और आप देख सकते हैं उन मधुमक्खी के छत्ते में से निकल के मधुमक्खियों ने उसको मार दिया है। और एक और बंदा ऊपर है, वो मिस हुआ। उधर भी मधुमक्खियों ने उसको हमला कर दिया है। ओह, बेचारा नीचे गिर गया। चलो आगे बढ़ रहे हैं। ये क्या है? पोस्टर। और प्रोपेगेंडा पोस्टर्स भी डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। 150 है पूरे गेम में। और ये सबसे पहला था। तो बेल टावर के टॉप पे पहुंच के हमें हाईजैक करना है उसके सिग्नल को, और इससे मैप थोड़ा क्लियर हो जाएगा, हमें फ्री weapons और नए मिशंस दिखेंगे। और कुछ स्किल्स आ रहे हैं, देखते हैं। एक पॉइंट है हमें अभी हमारे पास, और हम पिछले बार हमने ये केपेबल स्ट्रेंथ बढ़ाया था, अगले के लिए 2 चाहिए। राइनो स्किन ले सकते हैं। और ये क्या है? मूविंग टारगेट या फोकस ड्राइविंग। तो अभी के लिए रहन देते हैं, हमारे पास एक ही है, जब 2 हो जाएंगे तो शायद हम यूज़ करें। तो चढ़ाई स्टार्ट करते हुए, काफ़ी लंबी चढ़ाई होगी। और ये क्या है? Health and safety warning. अच्छा, सब कुछ जो भी बकवास। और शायद हमें यहीं से क्रॉस करना है आराम से। ये thank God गिरे नहीं। और अपने मुक्के और लात से ये तोड़ देते हैं पट्टों को। तो ज़्यादातर जहाँ पे रस्सी लटकी हुई दिखे वहाँ ये क्लाइंब कर सकते हैं आराम से, जैसे कि यहाँ पे। और काफ़ी ऊंचाई पे आ चुके हैं हम लोग। और ये थोड़ा होने में पेचीदा सा टर्न है। चलो बच गए। ये क्या है? और आप सुन सकते हैं उसकी ट्रांसमिशन चालू रहती है पूरे इस घाटी पे। तो इसको बंद करते हैं, हाईजैक। ये ले भाई, अब बंद हो जाए। और ये सबसे पहला 17 और बेल टावर्स है लिबरेट करने के लिए। और इससे पूरा मैप क्लियर हो जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक फार्म की लोकेशन है, काफ़ी कुछ अनलॉक गुड सीन्स है। ओल्ड ईशा's हाउस है, यहाँ पे कुछ आतंक फैला हुआ है।
और कायराज रेफ्यूज। तो जैसे जैसे हम बेल टावर्स पे कब्जा करते जाएंगे उतना ही मैप खुलता जाएगा, जैसे आप देख सकते हैं। और अब मेरे स्केल पॉइंट्स भी बढ़ गए, 2 हैं अब हमारे पास। अब हम कुछ अनलॉक कर सकते हैं, जैसे डेथ फ्रॉम अबव या लूट टेक डाउन। तो पिछले बार हमने एलिफेंट स्किल बढ़ाया था, इस बार हम tiger skills बढ़ाएंगे। तो मेरे ख्याल से डेथ फ्रॉम अबव सही लग रहा है मुझे कि ऊपर से टेक डाउन हो जाएगा फटाफट, तो ले ही लेते हैं। और ये mission complete, propaganda machine. काफ़ी ऊंचाई पे काफ़ी हवा चल रही है। और डब्बों में क्या है देखते हैं, यूज़र मैनुअल और कुछ रुपए। और इस गेम में इन्वायरमेंट भी काफ़ी ब्रेकेबल है, ऐसा नहीं है कि कुछ लगे। चलो अब नीचे ही उतरने का रास्ता है एक, और जिप लाइन करते हैं बड़े नीचे। ओह,
Ajay, it's Sabal. Good work on the tower. We're broadcasting on that frequency and bringing the truth to the people.
Thank you Sabal भाई। आज के एपिसोड में इतना ही, अगले में देखिए ये ग्लाइडर यूज़ करूँगा मैं। और तब तक के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कर।